सत्ता में आने पर कांग्रेस 72,000 रुपये तो देगी, पर सिर्फ महिलाओं को, पुरुषों को ये पैसे नहीं दिए जाएंगे। यह कहना है कांग्रेस के नेता और पूर्व विधानसभा उपाध्यक्ष राजेन्द्र सिंह का। राजेन्द्र कांग्रेस प्रत्याशी राजाराम त्रिपाठी के पक्ष में प्रचार कर रहे थे जब उन्होंने यह बात कही। साथ ही विधानसभा चुनाव की हार की खीज निकालते हुए उन्होंने कहा कि जनता ने अंतिम पंक्ति में बैठने वाले विधायक को चुना है। साथ ही मोदी के पुराने बयान पर बोलते हुए राजेन्द्र सिंह ने कहा कि मोदी ने कहा था कि काला धन ना मिले तो मुझे जूते मारना, अब मोदी कहाँ मिलेंगे जूते मारने के लिए।
और क्या कहा था मोदी जी ने, अगर कोई पैसा एक भी ले जाए और काला धन हम ना ला पाए बाहर से, तो सबसे निकट के चौराहे में मुझे खड़ा करके जूते मारना। अब वो कहाँ मिलेंगे हम लोगों को मोदी जी जूते मारने के लिए? हम लोग क्या कर सकते हैं? यही कर सकते हैं कि मोदी को दोबारा सत्ता में ना आने दें, ये हमारे पास ताकत है।